तो गाइस आप सभी को पता ही है कि जो Sprouts है हमारे सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है और किसी ना किसी रूप में, किसी ना किसी तरह से हमें इसे बच्चों को या हमारे परिवार वालों को खिलाना होता है। तो फिर चलिए गाइस बनाते हैं बहुत ही बेहतरीन और टेस्टी सी सब्ज़ी, वो भी महाराष्ट्रियन स्टाइल, यानी कि महाराष्ट्रियन का जो स्पेशल है काला मसाला, उसे यूज़ करके। तो सबसे पहले हमें इसे अच्छे से धो लेना है। धोने के बाद देखिए इसका जो पानी है निकाल देंगे। फिर मैं ले रही हूँ इसमें कुकर। कुकर में हम इसे डाल देंगे और जितने हमारे Sprouts है उतना ही पानी डाल देना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। जहाँ तक हम Sprouts है बस वो ढक जाए इतना पानी डाल दीजिए। थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे और थोड़ा सा नमक। अब इसे हम ढक्कन लगाकर गैस की फ्लेम को मीडियम करेंगे और उसके बाद इसको एक सीटी आने तक पकाएंगे। अब मैंने दूसरा पैन ले चढ़ा दिया है गैस पर, उसमें डाल देंगे हम एक चम्मच जितना ऑयल। अब इसमें मैं ले रही हूँ प्याज। प्याज को मैंने लंबे लंबे आकार में कट कर लिया है, दो मीडियम साइज़ के प्याज है। और जो क्वांटिटी मैं बता रही हूँ सब्ज़ी की, इसको हम पाँच से छः लोगों के लिए आराम से ये सब्ज़ी आराम से हम इस क्वांटिटी में बना सकते हैं। तो मैंने प्याज को डाल दिया है। अब इसको हम थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से अच्छे से इसको भून लेंगे। तो ये देखिए मैं डाल रही हूँ इसमें दो हरी मिर्च और लहसुन की कलियाँ, सात से आठ लहसुन की कलियाँ ली है। अब इसको भी थोड़ा सा इस तरह से सौटे करेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा अदरक बारीक कट किया हुआ, इसको भी अच्छे से मिला देंगे और इसे हमें अच्छे से ब्राउन होने तक भून लेना है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से ब्राउन होने तक भून लिया है। ये देखिए काफ़ी अच्छे से ये भून चुका है। चलिए इसे निकाल देते हैं। अब उसी पैन में ले लिया है, यह है सूखा हुआ जो नारियल रहता है, सभी के घरों में यूज़ किया जाता है, इसे भी अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए बस अदर मसाले हमें नहीं डालना है, क्योंकि हम जो काला मसाला यूज़ करने वाले हैं ना वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है, तो उसके लिए हमें बहुत ज़्यादा मसाले की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए जो मसाला है हमारा ठंडा हो चुका है। मैंने है ना टमाटर लिया है, तो टमाटर को मैंने थोड़े से बड़े आकार में कट कर लिया और ये जो बाकी का हमने प्याज और टमाटर लिया है इसको हम बाद में यूज़ करेंगे। इसे मैंने बारीक बारीक आकार में कट कर लिया है। अब देखिए हमारे जो Sprouts है वो भी कितने अच्छे से पक गए हैं। एक सीटी में अच्छे से हो जाते हैं। अगर ज़्यादा ओवर कुक कर देते हैं ना तो वो पूरा मेल्ट हो जाता है और फिर वो खाने में मज़ा नहीं आता है। तो देखिए कितने अच्छे से ये पक चुका है। चलिए अब हमें इस मसाले को पीसना है, तो उसके लिए लेंगे हम मिक्सी का जार और मिक्सी के जार में सबसे पहले हम ये नारियल को पीसेंगे, क्योंकि ये है ना आसानी से पीसता नहीं है। देखिए पहले इस तरह से इसको दरदरा सा कर लीजिए, उसके बाद हम ये सारे मसाले ऐड करेंगे जो हमने भुना है उसे। और इसी के साथ जो हमने बड़े-बड़े आकार में टमाटर कट किया है इसे भी डाल देते हैं। तो एक ये टमाटर मैंने मीडियम साइज़ का बड़ा आकार में कट किया है और एक छोटे साइज़ का मैंने छोटे आकार में कट करके लिया है। और देखिए पानी डालकर इसको अच्छे से हमें पीस लेना है। अब देखिए मैं आपको इस मसाले की थोड़ी सी जानकारी दे देती हूँ। तो गाइस ये सोलापुरी काला मसाला है, ये ऑनलाइन आप आसानी से मंगा सकते हैं घर बैठे। और ये जो नंबर दिया है कस्टमर केयर का, यानी कि ये जो मसाले ये हमें प्रोवाइड करते हैं ये घर के ही मसाले बनाते हैं, घर के ही आ, मतलब घर पे ही हाथों से इस मसाले को पीसा जाता है।
आ, मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगी उस तरह से इसे मसाले को बनाया जाता है। तो ये मसाले काफ़ी अच्छे हैं, मैंने इसे खुद यूज़ किया है और इस सब्ज़ी में मैं आपको यूज़ करके भी बताऊंगी। और इसकी पैकेजिंग भी बहुत अच्छी है, यानी इसकी जो सेल्फ लाइफ है काफ़ी अच्छे से टिकती है, यानी इसको हम यूज़ करने के बाद भी आसानी से पैक करके रख सकते हैं। तो इस मसाले को मैंने ऑनलाइन ही परचेज़ किया है और व्हाट्सएप नंबर मैं आपको स्क्रीन पर दे ही रही हूँ। तो ये इस नंबर पर आप है ना इनको कांटेक्ट कीजिए, व्हाट्सएप भी नंबर यही है। आप इनको कॉल करके भी, पर्सनल बात करके भी आप अपने मसाले मंगवा सकते हैं। तो गाइस इस ये मसाला जो है मार्केट में अदर मसाले जो मिलते हैं उनमें काफ़ी केमिकल्स ऐड किए जाते हैं, जबकि इन मसाले में कोई केमिकल्स आपको नहीं मिलेगा और काफ़ी अच्छे हैं। तो ये जो मसाला है तो इनको आप परचेज़ करना चाहते हैं तो इस नंबर पर आप कांटेक्ट कीजिए। चलिए सब्ज़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने गैस पर चढ़ा दी है एक कढ़ाई। कढ़ाई में हम डाल देंगे ऑयल। ऑयल आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो चलिए अब इसको गर्म कर लिया है। इसमें डाल देती हूँ मैं आधा चम्मच जितना जीरा और जो हमने बारीक कट करके रखा था प्याज उसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं है, छोटे साइज़ का एक प्याज मैंने बारीक कट करके लिया है। आप सोचेंगे दो दो बार यूज़ करके लिया है, तो जी हाँ, इस तरह से आप एक बार सब्ज़ी बनाकर देखिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। मेरे कहने पर आप इस तरह से बनाइए ज़रूर। चलिए इसको भी अच्छे से सौटे कर लिया है। देखिए आज हल्का सा ब्राउन हो चुका है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ मसाले, तो जिसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच ही डालूंगी मैं लाल मिर्च का पाउडर। अब डाल देते हैं धनिया पाउडर। अब ले रहे हैं हम वही काला मसाला और उसे हम डालेंगे एक चम्मच। बस इतना ही यूज़ करना है गाइस। चलिए अब इसमें डाल देते हैं स्वादानुसार नमक, सब्जी के अनुसार, और जो बारीक कट करके रखा था हमने टमाटर उसे, और इनको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए बस एक मिनट तक हमें इसे भुनना है इस तरह से चलाते हुए। और अब हमने जो मसाला पीस कर रखा था चलिए उसे भी हम ऐड कर देते हैं। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है गाइस, आप एक बार ज़रूर उसे मंगाइए उस मसाले को और यूज़ करके देखिए। आप उनको बार बार उसी मसाले को आप यूज़ करना पसंद करेंगे, क्योंकि घर पर ही बहुत ही आसानी से अच्छे से बनाया जाता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी इससे हमारी सब्ज़ी बनने वाली है। तो देखिए इस तरह से इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और थोड़ा सा पानी हम इसमें ऐड करेंगे। तो जो मसाला हमने पीसा था ना जिस बर्तन में, जार में, मिक्सी के जार में, उसी को थोड़ा सा साफ़ करके धो कर लिया है। बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है, बस थोड़ा सा ही। और अब इसे हम ढक देंगे और ढक कर इसको मीडियम फ्लेम पे इसे पकाएंगे। जब तक ये ऑयल अच्छे से सेपरेट ना हो जाए मसाले से तब तक इसे अच्छे से पकाना है और बीच-बीच में इसको चलाते भी रहिएगा इस। तो आप देख सकते हैं मसाला अच्छे से पक चुका है।
बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग खुशबू आ रही है गाइस इसमें और बहुत ज़्यादा मसाले भी आपने देखा ना, हमने इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया है। अब जो हमने उबाल कर रखे थे Sprouts, उन्हें डाल देते हैं। बहुत झटपट ये सब्ज़ी बन कर के तैयार होती है गाइस। तो एक बार इस तरह से आप बनाकर देखिए, आपको ये टेस्ट बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। अब इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हमें जो ग्रेवी बनानी है तो जिसमें हम पानी का यूज़ करेंगे तो इसमें हमें गर्म पानी का यूज़ करना है, ये खास करके आपको ध्यान रखना है। तो मैंने एक तरफ गर्म पानी करने के लिए रख दिया था और उस गर्म पानी को हम इसमें ऐड करेंगे। तो गाइस जितनी आपको गाढ़ी या जितनी आपको पतली इस सब्जी को रखना है यानी इसकी ग्रेवी को रखना है, उस हिसाब से आप इसमें गर्म पानी डाल सकते हैं। तो आपने देखा हमने इसको डाल दिया और अब हमारी जो सब्ज़ी है बस ऑलमोस्ट रेडी होने ही वाली है, क्योंकि हमारी जो सब्ज़ी है ऑलमोस्ट पकी हुई है। बस इसको हमें एक उबाल आने देना है। थोड़ा सा पानी मैं और ऐड करूँगी इसमें, क्योंकि मुझे बहुत गाढ़ी लग रही है। बस अब काफ़ी है। अब इसको हम उबाल आने देते हैं और हमारी जो सब्ज़ी है इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे लास्ट में। ये देखिए जब अच्छे से उबाल आ जाए, अब इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और बस एक दो मिनट के लिए और उबलने देते हैं। और ये हमारी जो सब्ज़ी है बस ऑलमोस्ट रेडी है, आप देख सकते हैं। और गाइस यकीन मानिए बहुत ही अच्छी इसकी खुशबू आ रही है और आप ग्रेवी भी देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा ऑयली भी नहीं है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और अमेजिंग बनती है। तो गाइस आपको हमारी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप अपने फीडबैक मुझे ज़रूर शेयर किया कीजिए। और इसको हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप इसको चाहे जैसे इंजॉय कीजिए, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। महाराष्ट्रीयन स्पेशल सब्जी है तो इसको खास करके ज्वार की रोटी के साथ खाया जाता है गाइस, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। और मेरे बच्चों को तो इसको खासकर चावल के साथ बहुत पसंद करते हैं। तो बस इस तरह से इसे सर्व कर देते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके घंटी को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि हम ऐसी आसान रेसिपीज़ आपके लिए लाते रहते हैं। चलिए फिर मिलेंगे इसी आसान रेसिपी में अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।